नमस्कार दोस्तों, मैं गुलशन सिंह, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके YouTube channel पे। आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूं, आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, US DV lottery, DV lottery diversity lottery इसको बोला जाता है। यूएस free visa, US में सिटीजन, यूएस में ग्रीन कार्ड मिलता है इस लॉटरी के थ्रू। आज मैं बात करूंगा वर्ल्ड वाइड ऑल कंट्रीज, जो भी, जैसे कि इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, या सऊदी का कोई भी कंट्री का देश हो गया, अफ्रीका का हो गया, इंडोनेशिया या चाइना या जापान। अगर आप में से कोई भी इन फ्यूचर सेटल होना चाहता है, आपका ड्रीम है यूएस में सेटल होने का, तो एक बहुत ही हल्का और बहुत ही कम पैसों का एक प्रोसेस है जिसके थ्रू अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो आप अपना जो ये ड्रीम है पूरा कर सकते हैं यूएस के अंदर सेटल होने का। तो US DV lottery, diversity lottery इसको बोला जाता है। जो मैं आज वीडियो बना रहा हूं आपके लिए, ये लॉटरी वीडियो है 2021 और 2022 के लिए। अपडेट दे रहा हूं मैं 2020 में आपको, क्योंकि जो 20 के अंदर कोरोना की वजह से बहुत ज़्यादा रुकावट आई तो रिजल्ट्स के अंदर बहुत इन्होंने शॉर्टेज दिए और इस बार जो है रोका गया था। 360 दिन लॉटरी जो है ओपन रहती है, कभी भी इसका फॉर्म भर के आप लॉटरी अपडेट कर सकते हैं, लॉटरी का फॉर्म फिल कर सकते हैं। एक साल बाद इसका रिजल्ट मिलता है। जैसे अगर आज आप लॉटरी आज भरेंगे तो इसका जो रिजल्ट होगा वो मार्च और अप्रैल में आपको मिल जाएगा। इसमें आपको मैं बता दूं अमेरिका क्या करता है, क्यों ये लॉटरी देता है। अमेरिका का एक रूल है, काफी सालों से इस लॉटरी को निकाल रहा है। पहले जमाने में ये लॉटरी फॉर्म के थ्रू हुआ करती थी, अभी 2015-16 से इस लॉटरी को ऑनलाइन कर दिया गया है। ऑनलाइन इसको अप्लाई किया जाता है और ऑनलाइन ही इसका रिजल्ट देखा जाता है। थोड़ी सी डिटेल दूंगा। अमेरिका हर साल 55,000 लोगों को all over the world citizenship देती है इस लॉटरी के थ्रू। मतलब कि जो लॉटरी ये उन लोगों को देती है, जैसे कि कई Sikh all over the world है, तो मैं आपको बता दूं, जैसे कई अलग हिंदू, तमिल, ऐसी ऐसी भाषाओं के जैसे लोग हैं, जैसे बुद्ध हो गए चाइना के लोग, तो ऐसी ऐसी सिटीज के लोगों को अपनी कंट्री में डालती है कि सारा जो रूल है, जो सारी जैसे कि क्रिश्चियनिटी हो गई या फिर बुद्धिज्म हो गया, हिंदुज्म हो गया, तो ऐसे ऐसे लोगों को मिला के उनका एक एरिया बनाती है, एक एरिया डेवलप करती है। तो उसमें अपनी कंट्री में वो सभी धर्मों को लोगों को रखना चाहती है। तो ऐसी ऐसी एप्लीकेशंस को वो पास करती है और उनको पूरे टोटल 55,000 लोगों को ग्रीन कार्ड मिलता है इन यूएस lottery के अंदर। अब 55,000 तो लोगों को मिलता है, उसमें से आपकी किस्मत कहाँ हो वो आप देख सकते हैं। अब लॉटरी को अप्लाई करने में खर्चा कितना आता है? $330 का खर्चा आता है। अगर इंडिया के हिसाब से देखा जाए तो मैं आपको बता दूं, आपका जो $1,000 का खर्चा आएगा कुछ 60 से 70 हजार रुपए।
या टिकट का रेट कई बार कम भी हो जाता है तो 30-35 हज़ार में भी ये टिकट मिल जाती है। हाँ, आप अगर फॉरेन के लिए अप्लाई करते हैं कई बार आपकी फाइल फेल भी हो जाती है, तो उसमें आपका 1-1.5 लाख 1-1.5 लाख डूब जाता है। तो अगर आपका ऐसा लाइफ में चल रहा है, आपके वीज़ाज में कहीं आप कनाडा का, यूएस का, न्यूजीलैंड का वीज़ा लगा रहे हो,
3,
तो मैं आपको बता रहा था कि इतना पैसा का खर्चा आता है, तो आपके जैसे कई बार रिफ्यूज़ल आ जाती है, तो आप एक बार इसको भी ट्राई करें, क्या पता आपको एक साल के अंदर जो आपका लक है वो आपको मिल जाए और आपको जो है यूएस के अंदर ग्रीन कार्ड। अब मैं बताता हूँ जब आपकी लॉटरी लग जाती है तो क्या होता है। आपको फर्स्ट ऑफ ऑल वहाँ की सिटीजनशिप मिल जाती है, आप वहाँ पे रह सकते हैं, आपको साथ में एक ग्रीन कार्ड मिल जाता है। जब आपको ग्रीन कार्ड मिलता है तो आपको वहाँ पे मेडिकल फैसिलिटी, रहने के लिए जगह भी मिलती है सरकार की तरफ से, और सरकार के जो नियम कानून है लाइक आपको वहाँ पर मेडिकल फैसिलिटी, वहाँ पर रहने की जगह, और अगर कोई थोड़े बहुत जब आपका कार्ड पक्का हो जाता है, आप वहाँ के परमानेंट रेजिस्टेंस हो जाते हो एक साल बाद, तो आपको वहाँ पे मेडिकल के साथ साथ कई ऐसी फैसिलिटीज मिलती हैं, जैसे कि वर्क नहीं है आपके पास तो आपको महीने का कुछ पैसा भी मिलता है। तो ऐसी कई फैसिलिटीज अमेरिकन गवर्नमेंट आपको देती है। और जो बात मैं आपको बता रहा हूँ ये चीज़ लीगल है, कभी आप किसी ऐसे कांटेक्ट करें किसी लॉटरी टिकट वाले से तो आप उससे पूछ सकते हैं, वीज़ा इमिग्रेशन वालों से आप इस चीज़ के बारे में पूछ सकते हैं, बट आपका लक होना चाहिए। और इसके लिए मैं आपको बता दूं all over the countries, मतलब लाइक इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, इंडोनेशिया हो गया, श्रीलंका हो गया, या मलेशियन कंट्रीज होगी, चाइनीज कंट्रीज होगी, जापानीज कंट्रीज होगी।
3।
तो फ्रेंड्स मैं आपको बता रहा था कि किस किस कंट्री के बारे में मैंने आपको बताया। अब मैं आपको बताता हूँ लॉटरी की जो अपडेट है वो ये है कि 360 दिन लॉटरी ओपन रहती है। दूसरी बात, आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको अगर आप अप्लाई हो जाता है, आपका रिजल्ट में नाम आ जाता है, तो आपको सिर्फ जो है यहाँ से जाने का फ्लाइट का खर्चा आपका होता है, और उसके बाद आपको वहाँ पे रहने का और काम आपका है, खर्चा आपका है, आपने काम करके कमाना है, वहाँ पे रहने का सारा खर्चा आपका होता है। कोई भी अपडेट चाहिए, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी सवाल है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इसकी कोई भी अपडेट चाहिए तो आपने लिखना है 2020, 21 और 22, 2021 और 22 का डाइवर्सिटी यूएस वीजा lottery, उसके अंदर आपको सारी इंफॉर्मेशन गूगल पे मिल जाएगी। और मैं अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन लगती है कि आप कमी है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताएं, उसके ऊपर हम वीडियो आपको बना देंगे। और इसके रिजल्ट्स 30-31 मार्च को आते हैं, तो वो भी हम आपको अपडेट देंगे, क्योंकि वो थोड़े से ना लोग छुपा के रखते हैं, that's why उसको हम शो नहीं करते। बट एक वीडियो के अंदर मैं डालूंगा जिनके वीज़ाज लगे हुए हैं, उन एक वीडियोस को डालूंगा जिसके अंदर लोगों के वीज़ा लगे हैं और किस कंट्री से थे और यूएस में सेटल हुए हैं, तो आपको उस सारी वीडियोस की अपडेट मैं दूंगा नेक्स्ट वीडियो में।
और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें, जो रेड बटन है सब्सक्राइब का उसको ज़रूर दबा दें, क्योंकि मैं इसकी रिजल्ट्स और इसकी अपडेट्स इन फ्यूचर जो वीडियोस आएंगे उसके अंदर मैं देने वाला हूं आपको। तो यूएस वीज़ा डाइवर्सिटी इसी का नाम होता है, इसी बस एक ही छोटा सा पैटर्न है, अगर आप इसको अपनाना चाहते हैं तो अपनाएं। आपका ड्रीम है 10-12 लाख लगा के, 25 लाख लगा के अगर आप यूएस में सेटल होते हो, उससे अच्छा ये छोटी सी चीज़ को अप्लाई करके भी आप अपनी लाइफ को सेटल कर सकते हो। So thanks for watching my video friends, like share subscribe करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो भी इस वीडियो को और ऐसी पर्पस की वीडियोस को देखना चाहते हैं।